How to fix OnePlus Nord N10 5G video call not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में video call not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे वीडियो कॉल रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर अगर आपको वीडियो कॉल में दिक्कतें हो रहा है, जैसे कि मान लीजिए आपका वीडियो कॉल कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, या फिर आप किसी को वीडियो कॉल में बात करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, या फिर वीडियो कॉल जो है ऑटोमेटिक कट हो रहा है, तो इस तरीके का कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो आप वीडियो को देखें, सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले चीज़ आपको करना क्या है, आप एक दफ़ा डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए, मोबाइल पे चेक कीजिए आपका बैलेंस, आपका मोबाइल नेटवर्क, ठीक है। उसके बाद अगर सब सही है तो आप कॉल प्लेस कीजिए। लेकिन मान लीजिए यहाँ पे आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो पहले आपको सॉल्यूशन करने जाना होगा। आपको जाना है सेटिंग पर एंड then scroll down करें। पहले हम नेटवर्क को फिक्स करेंगे, उसके लिए हमें जाना है system, reset option and then reset WiFi mobile and Bluetooth. This is reset network setting, ठीक है। आपका नेटवर्क सेटिंग रीसेट यहाँ से कर सकते हैं। सिम सेलेक्ट करें और उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पैटर्न पासवर्ड भर दे एंड then यहाँ पे आपका नेटवर्क रीसेट हो जाएगा। आप दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क फिक्स करने के लिए जा सकते हैं वाईफाई एंड नेटवर्क पे, ठीक है। उसके बाद सिम एंड नेटवर्क पे जाके आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, नेटवर्क को स्विच कर सकते हैं between three G to four G and यहाँ पे आपको मिलेगा सिम। तो सिम के अंदर पे जाए जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है, एक्सेस पॉइंट को जाके रीसेट कीजिए, थ्री डॉट्स में क्लिक कीजिए, रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कीजिए। नेटवर्क ऑपरेटर को आप यहाँ पे स्विच कर सकते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिकली या फिर मैन्युअली आप स्विच कर सकते हैं। तो ये सारे सॉल्यूशन आप यहाँ पे फॉलो कर ले एंड then दोस्तों यहाँ पर आप नेटवर्क को फिक्स कर दी, आ, कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाके दोस्तों आप यहाँ पे टाइप कीजिए फ़ोन सर्विस और जाके इसको यहाँ पे अपडेट कर दीजिए। तो यहाँ पे जाके दोस्तों आप सिंपली इसको अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग पर जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप एंड नोटिफिकेशन, उसके बाद जाइए see all apps and then यहाँ पे आपको फाइंड आउट करना है। पहले तो आप कैमरा पे जाइएगा क्योंकि वीडियो कॉल करते वक्त कैमरा यूज़ होते हैं। उसके बाद कर दीजिएगा इसको फोर्स स्टॉप। उसके बाद जाइएगा दोस्तों यहाँ पे आ, स्टोरेज एंड कैश पर, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करें, ओके कर दे, क्लियर कर दीजिए। उसके बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद मोबाइल डाटा चेक कर लेना है, सारे नेटवर्क यूजर्स अलाउ होना चाहिए, ठीक है। बैकग्राउंड डाटा को इनेबल करें। उसके बाद परमिशन पे जाए, सारे परमिशंस को अलाउ कीजिए। उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपको सर्च करना है फ़ोन सर्विस, तो यहाँ पे है। उसके बाद कर देना है फोर्स स्टॉप, जाना है storage and cache, clear storage पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बैक करें, परमिशंस पे जाके आपको सारे परमिशन इसका भी अलाउ कर देना है और mobile data wifi users on कर देना है यहाँ पे, ठीक है। ये दोनों सेटिंग बंद होना चाहिए। अगर ये इनेबल होते तो आपका कनेक्टिविटी लॉक्ड हो सकते हैं, तो इसको आप ऑफ ही रखिए। उसके बाद बैकग्राउंड डेटा को इनेबल कीजिए एंड then dial कीजिए जो भी नंबर को आप कर रहे हैं और वीडियो कॉल कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो कॉल करते वक्त ये ध्यान पे रखना है कि आप जिस भी बंदे को कॉल कर रहे हैं वीडियो पे, वो दोस्तों एलिजिबल रहे वीडियो कॉल के लिए। अगर उसका फ़ोन जो है वीडियो कॉल सपोर्ट नहीं करते तो आप वीडियो कॉल नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये चीज़ पे ध्यान देना है। साथ ही साथ मोबाइल इंटरनेट कनेक्टिविटी वगैरह चेक करें, इंटरनेट पैक होना चाहिए, मोबाइल रिचार्ज होना चाहिए। आपके पास गूगल डुओ है, आप उससे भी कॉल कर सकते हैं वीडियो कॉल पे। और उसके बाद आप चाहे तो व्हाट्सएप वीडियो कॉल कर सकते हैं, इंस्टाग्राम डायरेक्ट वीडियो चैट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास मैसेंजर है तो वहाँ से भी कर सकते हैं। तो ये सारे आ, कुछ ऑप्शंस है दोस्तों थर्ड पार्टी का, जहाँ पर आप वीडियो कॉल कर सकते हैं। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट के लिए जो सॉल्यूशन मैंने दिया है वो आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.